इस सबको विच्चेशिना रहितलो सोधरा सोधरी मनुलको नमस्कानुलो तेलंगना की गवर्नर डॉक्टर तमिली साइस सवंदर राजन जी केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी त्रिकिशन रेडी जी गवगबन खुबा जी साउसद में मेरे साथी पंदिश संजे कुमार जी स्रिवेंटेश डेथा जी अन्य महानुभाव भाईयो और बेहनो रामा गुन्डम की धर्ती से पूरे तेलंगणा को मेरा आदर पुर्वाग नमस्कार और अभी मुझे बताया गया और मैं अभी टीवी स्क्रीन पर भी देख रहा था कि इस समय तेलंगणा की सत्तर विदान सपाक्षेत्रों में सेवेंटी एसेमली सेगमेंट में हज्जारों किसान भाई बेन बेबी इस कारकम में हमारे साथ जुड़े हुए है मैं सभी किसान भाईयों बेनों को भी उनका स्वागत करता हूँ साथियों आज दस हजार करोड रुपिय से अधिक की विकास परियोजनाओं का लोकारपन और स्यलान्यास पेलंगना के लिए हुआ है यह परियोजनाएं यहां खेती और उद्योग दोनों को बल देने वाली है फर्टिलाजर प्लांट हो नई रेल लाइन हो हाइवे हो इनसे उद्योगों को भी विस्तार मिलेगा इन परियोजनाओं से तेलंगना मैं रोजगार के नए आउसर बनेंगे सामान नियजन की इज अफ लिविंग बढ़ेगी इन सभी परियोजनाओं के लिए देश वास्यों को तेलंगना वास्यों को मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों पिछले दो धाई साल से पूरा विश्व कोरोना महामारी से लड़ रहा है दूसरी तरफ जो संगर चल रहे हैं तनाव चल रहे हैं इसका परणाम भी उसका प्रभाव भी देश और दुनिया पर पड़ रहा है लेकिन इन विप्रीत परिस्थितियों के बीच आज हम सभी पूरी दुनिया में एक और बात प्रमुक्ता से सुन रहे हैं दुनिया के तमाम एक्सपर्ट कह रहे हैं कि भारत बहुत जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकणामी बन करके उस दिशा में तेज गती से आगे बढ़ रहा है सभी एक्सपर्ट ये भी कह रहे हैं कि जितनी ग्रोथ नब्बे के बार तीस साल में हुई उतनी अब सिरफ कुछी वर्षों में होने वाली आखिर इतना अबुत्पुर्व विश्वास आज दुनिया को आर्थिक जगत के विद्वानों को इतना विश्वास आज भारत पर क्यों है इसका सबसे बड़ा कारण है भारत में पिछले आठ वर्ष में हुआ बदलाओ पिछले आठ सालों में देश ने काम करने के पुराने तोर तरीके बदल डाले इन आठ वर्षों में गवर्णन्स को लेकर सोच में भी बदलाओ आया है एप्रोच में भी बदलाओ आया है चाहे इंफ्रास्ट्रक्टर हो चाहे सरकारी प्रक्रियाएं हो चाहे इज आप डूइंग बिजनेश हो इन बदलाओं को प्रेरित कर रही है भारत की एस्पिरेशनल सुसाइटी आज विक्सित होने की आकांचा लिए आत्म विश्वास से भरा हुआ नया भारत दुनिया के सामने है भाई यो और भाईनो विकास हमारे लिए चोबिस गंटे सातों दीन बारा महिने और पूरे देश में चलने वाला मिशन है हम एक प्रोजेक्ट का लोकारपन करते हैं तो अनेक नए प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू कर देते हैं यह हम आज यहां भी देख रहे हैं और हमारा यह भी प्रयास होता है कि जिस प्रोजेक्ट का सिलान्यास हो उस पर तेजी से काम हो और वो तेजी से पुरा हो रामा गुन्डम का यह फर्टिलाइजर कारखाना इसका एक उदार है इस साल 2016 में इसका सिलान्यास किया था और आज इसे राष्ट को समर्पित कर दिया गया है भाई और भेनों 21 वी सदी का भारत बड़े लक्षों को तै करके उन्हें तेजी से प्राप्त करके ही आगे बढ़ सकता है और आज जब लक्ष बड़े होते हैं तो नई पद्धती अपनानी होती है नई व्यवस्ताएं बनानी होती है आज केंद्र सरकार पूरी इमामदारी से इसी प्रयास में जूटी है देश का फर्टिलाजर सेक्टर भी इसका गवा बन रहा है बीते दसकों में हमने देखा है कि देश फर्टिलाजर के लिए ज़्यादा तर विदेशों पर इंपोर्ट करके उसी पर हम अपना गुजारा करते थे यूरिया की डिमांड पूरी करने के लिए जो कार खाने लगे भी थे वो भी टेक्नलोजी पूरानी होने की काराण बंद हो चुके थे जिसमें रामा गुन्डम का कार खाना भी था इसके अलावा एक और बड़ी दिक्कत थी इतना मेंगा यूरिया विदेश से आता था लेकिन वो किसान तक पहुंचने के बजाए अवैद कार खानों में चोरी करके पहुंचाया जाता था इससे किसानों को यूरिया पाने के लिए रात रात बर कतारों में खड़ा रहना पड़ता था और कई बार लाठियां भी जेलनी पड़ती थी 2014 से पहले हर साल हर सिजन में यह समस्या किसानों के सामने आती थी साथ क्यों 2014 के बाद केंदर सरकार ने पहला काम यह किया कि यूरिया की सट प्रतिशत निम कोटिंग कर दी इस ये यूरिया की काला बाजारी रुख गई केमिकल की फैक्टरी में जो यूरिया पहुँच जाता था वो बंद हो गया प्रतिशद के प्रावः ने यूरिया काला अटना विए प्रतिश गिर्फ टुख जा जो जो याथ ने विए यू यूरिया कर दो जाए तो आग्सादिए पिताए रूइए प्रतिश्वावगद रवग सह जाँ जाए है in झाल झाल